Assalamualaikum, Welcome to StudentTube, आज के इस लेक्टर में हम बात करेंगे Distributive Property of Multiplication over Edition की पिछले लेक्टर में भी हम Distributive Property की बात कर चुके हैं मगर हमने उसमें सर्च से रिलेटेड बात की थी आज हम इसमें Multiplication over Edition यानि रियल नंबर से लेकर बात करेंगे तो सबसे पहले हम इसकी Definition देख लेते हैं according to Distributive Property Multiplying the sum of two or more addends by a number will give the same result as multiplying each addends individually and then add up अब Distributive Property of Multiplication over Addition क्या कैती है According to Distributive Property Multiplying the sum of two or more addends by a number will give the same result as multiplying each addends individually and then add up यानि कि अगर एक दो या दो से ज्यादा number दिये हुए हैं और हम उसे पहले प्लस कर लें और इसके बाद किसी number से multiply करेंगे तो इसले सेम ही आएगा कैसे जैसे अगर हम उन तमाम numbers को individually multiply करें अब हम एक example लेते हैं और आप इस definition को बहुत अच्छे से समझ जाएंगे for example यहाँ पर number है 5, 7, plus 3, bracket में हैं और multiply by 4 और equal इसी तरह यहाँ पर भी है 5, plus 7, plus 3, multiply by 4 ठीक है अब क्या कहा जा रहा है या तो आप पहले से plus करकर फिर multiply करें या फिर इसे अलग-अलग multiply करकर फिर plus करें answer दोनों का same आएगा तो चलें देखते हैं अब 5, 7 और 3 अगर हम इन तीनों को plus कर लें तो यह हो जाते हैं 15 और यह हो गया multiply और 4 ठीक है पहले हमने bracket solve कर लिया और इसे multiply by 4 कर दिया अब अगर हम यहाँ पर देखें यहाँ पर क्या करें हम हर एक number को bracket के अंदे individually इसे multiply करें then इसे plus करें मतलब 5 multiply by 4 plus आ गया then 7 multiply by 4 then बीच में plus का sign then 3 multiply by 4 अब हम क्या करेंगे 5 4s are 20, 7 4s are 28, plus 3 4s are 12 अब हम इन सब को अगर plus करें तो हमारा answer आ जाएगा 60 ठीक है और अगर हम 15 4s are देखें तो यहाँ पर भी हमारा answer आएगा 60 बस फर्क क्या पड़ा एक step हमारा जादा हो गया बस यह फर्क पड़ा लेकिन answer क्या है दोनों का same है तो इसका क्या मतलब कि हम पहले number addants यह numbers क्या है addants के ला रहे हैं क्योंकि यह plus हो रहे हैं अगर हम addants को पहले plus करने देन उसे multiply करें या पर उसे individually पहले multiply करें देन उसे plus करें बात एक ही है answer हमारा same ही आएगा तो यह था हमारा आज को topic जिसमें हमने distributed property की बात की उमीद करती हूँ आपको यह topic बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा मजीद topics के लिए मेरे channel को subscribe करना मत भूलें और साथ ही अपने classmates and friends से share भी जरूर कीजेगा तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में एक नए topic के साथ तब तक के लिए दौा में याद रखिएगा अल्ला हाफिज